गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमने लास्ट वीडियो में cash flow from operating activities को कवर किया था। आज हम शुरू करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जो सेकंड पार्ट है यहाँ पे cash flow from investing activity को शुरू करने वाले हैं। और हमारी ये ओवरऑल जो CASH FLOW STATEMENT का चैप्टर है उसकी ये वीडियो नंबर 5 हो गई है बेटा। आज हो गई है ninth of eleven two thousand twenty हो गई है, नाइन्थ नवंबर, आ, हो गया है और आपके एग्ज़ाम्स भी अब नज़दीक आने वाले हैं। तो हम cash flow from investing activity शुरू करेंगे। तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी क्या होती है, वन मार्कर क्वेश्चन भी आ सकता है। Yes, investing activities are those activities where their acquisition and disposal of long term assets and other investments not included in cash equivalent, जो कैश इक्विवेलेंट में इंक्लूडेड नहीं होते। इसका मतलब इसमें जो मेजरली चीज़ आती हैं वो आती है हमारे पास किसी एसेट्स को परचेज करना और सेल करना। अगर हम किसी भी एसेट को सेल करेंगे तो वो हमारे लिए इनफ्लो बन जाएगा, और अगर हम किसी भी एसेट को परचेज करेंगे तो वो हमारे लिए क्या बन जाएगा, आउटफ्लो बन जाएगा। तो मैं इसका फॉर्मेट बना के बताता हूँ। इन्होंने भी इसका एक फॉर्मेट बनाया है बुक में भी, और हम इस फॉर्मेट को थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे जो हम प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ हम लेके आएँगे, वो आप देखेंगे। चाहे तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट तो ले ही सकते हैं। मैं अपने तरीके से इसका फॉर्मेट लेके आ रहा हूँ कि कैसे हम cash flow from investing activity के क्वेश्चंस को हम सॉल्व करें। तो बेटा हमें क्या करना है बेटा, यहाँ पे जब हम cash flow from investing activity की बात करते हैं, जैसे हम लोगों ने ऑपरेटिंग के फॉर्मेट के लिए बहुत बड़ी-बड़ी बातें करी, P P T, I I, D P ली, डी पी, गत्ता, ईशांत शर्मा, यहाँ इतना आसान, बहुत आसान है, मतलब यहाँ बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है चीज़ें, वहाँ फिर भी हमें काफ़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ी थी। तो आज मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ ये वीडियो नंबर, ये मेरे पास वीडियो नंबर 5 है और आज डेट हो गई है ninth of November two thousand twenty. CASH FLOW STATEMENT. CASH FLOW STATEMENT में हम लोग क्या लेके आ रहे हैं, चैप्टर जो कर रहे हैं यहाँ आज मैं करा रहा हूँ आपको cash flow from investing activity, यानी कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के थ्रू हम कैश का फ्लो किस तरह से निकालेंगे, आज उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। This is known as cash flow from investing activity. ये मेरे पास कैश फ्लो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का बहुत ही हम कॉम्पैक्ट सा फॉर्मेट बनाते हैं, बहुत ज़्यादा हमें कुछ ज़्यादा है बातें करने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारा पर्टिकुलर्स का कॉलम बन गया। तो जब भी पैसा आएगा तो प्लस होगा, वो इनफ्लो कहलाता है। तो हमेशा लिखता हूँ मैं sale of, sale of fixed assets and investment. जब भी आप कोई भी इन्वेस्टमेंट को बेचेंगे, कोई भी फिक्स एसेट बेचेंगे, तो वो हमारे पास यहाँ पर आ जाएगी। अगर हम कोई भी फिक्स एसेट्स को बेचते हैं या इन्वेस्टमेंट को बेचते हैं, बहुत आसान शब्दों में हम लोगों ने लिखा। इसके अलावा हमारे पास यहाँ मैं बहुत ही शॉर्टकट में लिख रहा हूँ, यहाँ डिविडेंड अगर आपको कोई रिसीव्ड हो जाएगा, डिविडेंड रिसीव हो जाए अगर आपको, या कोई भी इंटरेस्ट रिसीव हो जाए, इंटरेस्ट रिसीव हो जाए तो नॉर्मली यहाँ आएगा। अगर कोई फाइनेंस कंपनी है तो देखो बात अलग है, फाइनेंस कंपनी के लिए वो आपको मालूम है कि वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी होती है, अदरवाइज जो डिविडेंड रिसीव होता है और जो इंटरेस्ट रिसीव होता है वो यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा। और बस दो चीज़ें और माइनस करूँगा यहाँ। माइनस करने के लिए मेरे पास क्या होगा, yes, purchase of fixed assets, purchase of fixed assets मैं लिखूंगा यहाँ पे। परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट्स अगर उन्होंने करी है तो हमारे पास वो माइनस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो मेरे लिए क्या है, आउटफ्लो है, मैं उसको क्या करूँगा यहाँ पे माइनस कर दूंगा। एक बात और बताना चाहूँगा, यहाँ परचेज ऑफ फिक्स एसेट्स के अंदर बेटा सारी एसेट्स आती हैं, टेंजेबल हो चाहे इंटेंजेबल हो, टेंजेबल हो इंटेंजेबल। यहाँ पे जो फिक्स एसेट ली गई है वो केवल टेंजेबल हैं, टेंजेबल एसेट्स थी हमारे पास यहाँ पे। ये आप नोट करने वाली बात है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ परचेज ऑफ फिक्स एसेट्स के अंदर में अगर आपने गुडविल परचेज करी है, कॉपीराइट है, पेटेंट है, ट्रेडमार्क है, वो आ जाएंगे, क्योंकि वो चीज़ें बिकती नहीं है, वो राइट ऑफ होती हैं, यानी कि वो पैसा नहीं आता उनमें। तो सेल ऑफ फिक्स एसेट्स हैं, अगर टेंजेबल एसेट्स है तो यहाँ आ जाएंगी, और परचेज ऑफ फिक्स एसेट्स बेटा मैं यहाँ पे इसको डिनोट कर लूँगा। और यहाँ पे मैं अलग से लिख देता हूँ परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट भी लिख दूंगा। फॉर्मेट बहुत छोटा सा लग रहा था तो मैंने यहाँ पे अलग अलग कर दिया परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट। एक बच्चे ने बोला सर डिविडेंड पेड और इंटरेस्ट पेड नहीं आएगा क्या यहाँ पे? बिल्कुल अपोजिट कह रहे हैं आप, यहाँ सेल कर रहे हैं तो पैसा आ रहा है, परचेज कर रहे हैं तो पैसा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट आपने लिख दिया, आपने आपने यहाँ पे लिखा, तो डिविडेंड पेड और इंटरेस्ट पेड नहीं आएगा क्या? बिल्कुल नहीं आएगा, क्योंकि डिविडेंड पेड और इंटरेस्ट पेड जो एक्टिविटी होती है वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी वाले कॉलम में हम लोग लेते हैं। यहाँ एक चीज़ और लिख देता हूँ, अलग से लिख देता हूँ बेटा, क्योंकि कई सवालों में आता है, इसलिए मैं मजबूरी में लिख रहा हूँ यहाँ परचेज ऑफ गुडविल। अगर गुडविल परचेज करेंगे तो इसका मतलब हमारा पैसा जा रहा है, तो उसको भी हम लोग क्या करेंगे, माइनस करेंगे। अब इन सारी चीज़ों का हम लोग क्या करेंगे, नेट ऑफ करेंगे। यानी किसी को पैसा उधार दे दिया, पैसा उधार दे दिया तो वो पैसा आ गया, तो वो भी हमारे इन्वेस्टमेंट की फॉर्म में आ जाता है, और पैसा वापस आ गया तो उधर पैसा दे दिया तो वो हमारी इन्वेस्टमेंट है, तो हमारे लिए माइनस हो जाएगा। इन सबको नेट ऑफ करेंगे तो हमारे पास आएगा cash flow from investing activity. अगर पॉजिटिव आ रहा है तो इनफ्लो है, वह नेगेटिव आ रहा है तो हम आउटवर्ड और लगा देंगे तो हमारा कैश आउटफ्लो हो जाएगा। तो कैश फ्लो फ्रॉम ये हमारे पास आ जाएगा इन्वेस्टिंग, यस INVESTING ACTIVITY. इसको मैं बी कहता हूँ। यस ये मेरे बिग बी हैं। बिग बी का मतलब मेरे यहाँ दूसरा पड़ाव है मेरी केबीसी का। पहले पड़ाव का नाम मेरा क्या था, cash flow from operating activity. ये फॉर्मेट है, मैं चाहूँगा आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लें। ये हम लोग करेंगे तो इससे पहले हमें कुछ जानकारियाँ यहाँ पे ज़रूरी हैं कि यहाँ पे कुछ अकाउंट बनते हैं, एडजस्टमेंट भी साथ में हो जाती है। तो मैं एडजस्टमेंट आपको यहाँ पे समझाना चाहूँगा ताकि आपको क्लियर हो जाए। चलिए जी, हम एडजस्टमेंट पे आते हैं। एडजस्टमेंट पे आते हैं तो सबसे पहले एडजस्टमेंट हम करते हैं बेटा एसेट्स की करते हैं। तो यहाँ पे बेटा एक आपको एक चीज़ सीखनी है, आपको एक अकाउंट बनाना सिखा रहा हूँ, उसका नाम है फिक्स्ड एसेट अकाउंट।
बिल्कुल याद रखेंगे, मैं आपको एक फिक्स एसेट का अकाउंट बनाना यहाँ सिखा रहा हूँ। तो पहले फिक्स एसेट का अकाउंट बनाना हम सीखेंगे कि किस तरीके से ये अकाउंट मैं यहाँ बना रहा हूँ। तो ये आप देखिए, ये आपने पहले क्लास इलेवन में ही बनाया था, मशीनरी अकाउंट बनाया था, बिल्कुल वही है, बस यहाँ डेट के कॉलम में यहाँ आप उड़ा देते हैं हम लोग, क्योंकि इतनी मैच्योरिटी हमारे पास आ चुकी है कि अब उसकी ज़रूरत हमें नहीं है। यहाँ बेटा हमेशा पर्टिकुलर्स आएंगे, यहाँ रुपीज़, यहाँ पे पर्टिकुलर्स आएंगे और यहाँ रुपीज़। तो आपको जब भी कोई फिक्स एसेट अकाउंट बनाना हो, इसके अंदर में आपकी प्लांट आ गया, आपकी मशीनरी आ गई, आपकी बिल्डिंग आ गई, सभी का फॉर्मेट इस तरीके से बनेगा। तो यहाँ सबसे पहले हमें क्या लिखना होता है बेटा, to balance brought down. Balance के लिए मैंने बी एल वर्ड यूज़ किया है, बैलेंस ब्रॉट डाउन वो मेरा यहाँ आ जाएगा। इसका मतलब मेरा ओपनिंग बैलेंस तो यहाँ आ जाएगा और मेरा जो क्लोजिंग बैलेंस होगा वो बाय बैलेंस कैरिड डाउन मेरा यहाँ आ जाएगा। ये बात का आपको ध्यान रखना है। जितनी भी एसेट्स होते हैं उनके बैलेंस डेबिट होते हैं तो डेबिट साइड पर आ जाएंगे, और बैलेंस अगर क्लोजिंग होते हैं तो वो क्रेडिट साइड पर आ जाएंगे। अब आपको याद रखना है, आपको याद होगा क्लास इलेवन में भी हम एक डायलॉग बोलते थे, जो बच्चे नए जुड़े हैं हमसे यहाँ पे उनके लिए बताए थे मशीन बिकेगी तो तीन टुकड़े होंगे। तो हमेशा कहता हूँ मशीन बिकती है तो हमेशा तीन टुकड़े करेंगे आप, S L D. S L D का मतलब कि सेल कितने में हुई है, लॉस कितना हुआ है और हमारे पास यस डेप्रीशिएशन कितने का है। मैं दोबारा बोल देता हूँ कि मेरे पास डेप्रीशिएशन कितने का है। इसको हम बोलते हैं श्रीलंका डरपोक, एस एल डी, श्रीलंका डरपोक। सर ये श्रीलंका डरपोक क्या होता है? अरे भाई श्रीलंका डरपोक नहीं, ऐसे याद करने के लिए बनाया हम लोगों ने। क्या? श्री लंका डरपोक। मैंने मशीन बिकेगी तो तीन टुकड़े आएंगे, तीनों टुकड़े यहाँ दिखाते हैं बेटा हम लोग। बाय बैंक अकाउंट, ब्रैकेट में लिख देते हैं sale, by S P L. S P L की फुल फॉर्म होती है स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस। कंपनियां होती हैं तो स्टेटमेंट ऑफ पी एन एल बनाती हैं, तो ये लॉस हो जाएगा। और बाय यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, यस बिल्कुल सही गैस किया आपने, डेप्रीशिएशन, इसको बोलते हैं डेप्री। नहीं मशीन बिकेगी तो तीन टुकड़े हो जाते हैं, वो हम अकाउंट बनाना सीख रहे हैं तो तीनों टुकड़े उसके यहाँ पर हम लोग दिखा देंगे। और जब भी कोई मशीन खरीदेंगे तो एक बार इधर अगर, और यहाँ क्या दिखाते हैं, यहाँ हम दिखाते हैं to bank account, to bank account bracket में हम लोग यहाँ लिख देंगे बेटा परचेज। यहाँ अगर परचेज होता है तो यहाँ पे आ जाता है, और यहाँ लिख देते हैं to S P L. Sir यहाँ पे जैसे आपने लॉस लिखा है, क्या प्रॉफिट नहीं हो सकता था क्या क्लास इलेवन में मशीन बेचने पे? यस, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्रॉफिट आ जाएगा। तो यहाँ के लिए वर्ड बनाया S L D, S L D Sri Lanka. Yes मैंने डरपोक कहा श्रीलंका को, और यहाँ मैंने बोला यस, ये मैंने कहा ये मैंने पीपी बनाया, पास पड़ोसी, पास पड़ोसी यानी कि पास जो पड़ोसी है, यानी कि हमारे जो पड़ोसी लोग हैं, जो हमारे आसपास के लोग हैं, उनको हम लोगों ने यानी कि नेबरिंग कंट्री हम लोगों ने कहा, ये क्या हम लोगों ने किया, पास पड़ोसी पीपी नंबर। किसी ज़माने में हुआ करते थे पीपी नंबर होते थे कि पहले फ़ोन नहीं होते थे तो कहते पर्स, यानी कि पास या पड़ोसी का नंबर दे दिया, तो पास पड़ोसी पीपी यानी कि परचेज और प्रॉफिट, ये हमारी फिगर होती थी। यानी कि मैक्सिमम अकाउंट में सात फिगर दी होती थी। इन सात फिगर से हम लोग काफ़ी काम करने वाले हैं यहाँ पे, और ये अकाउंट आपका क्लोज हो जाता था। ये इस तरह से एक फिक्स एसेट अकाउंट बनता है। समझने की चीज़ क्या है, कब बनेगा अकाउंट, जब आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी होंगी, बताएंगे कैसे कैसे बनी होती है। अब मैं आपको एक बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ, सी एफ एस में बहुत सारे अकाउंट बनेंगे। ये पहली एडजस्टमेंट है एक तरह से मेरी सी एफ एस की। ये मेरी सी एफ एस की पहली एडजस्टमेंट मैं आपको सिखा रहा हूँ। बाद में भी हम लोग नटशेल में भी काफ़ी चीज़ें लेके आएंगे। ये मेरी सी एफ एस की पहली एडजस्टमेंट है। तो सी एफ एस में कभी भी कोई अकाउंट बना लेना तो डेबिट साइड के जो आइटम है, ध्यान रखना, डेबिट साइड के आइटम सी एफ एस में हमेशा क्या होती हैं बेटा, आपको बता दूँ, माइनस होती हैं, और क्रेडिट साइड की आइटम हमेशा सी एफ एस में क्या होंगी बेटा, प्लस होंगी। इस बात को हमेशा याद रखेंगे। डेबिट साइड की आइटम माइनस होती हैं और इस साइड की प्लस होती हैं, चाहे वो कहीं पे हो। कहीं पे होने का मतलब बताऊंगा। पहला फिगर आया सेल का। सेल हमेशा क्या होगी बेटा, मैंने लिखा आई प्लस। आई प्लस का मतलब ये INVESTING ACTIVITY में प्लस होता है जो हम सेल करते हैं। आज हमने फॉर्मेट भी सीखा है। जो लॉस हुआ है आपको मालूम है, आपने पहले भी किया है, loss on sale of fix assets. DP Lee, DP के हिसाब से ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी में प्लस होगा। डेप्रीशिएशन भी मालूम है आपको, ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी में प्लस होगा। ये मैंने बैलेंस छोड़ दिया है, बैलेंस हमेशा आपको छोड़ने हैं। इसके अलावा अगर परचेज़ किया है तो ये INVESTING ACTIVITY में अमाउंट क्या होगा, माइनस होगा, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो प्रॉफिट होता है ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी में माइनस होता है। यानी कि एक अकाउंट है, इस अकाउंट से आपको क्या करना है, आपको जो ओपनिंग के बैलेंस हैं और जो आपके क्लोजिंग के बैलेंस हैं उनको आपको छोड़ देना है। इसके अलावा बाकी आइटम की कहीं ना कहीं कोई ट्रीटमेंट ज़रूर आएगी। वो क्या होगा, अगर आपने सेल किया है तो INVESTING में क्या होगा बेटा, याद रखना है आपको, INVESTING में क्या होगा, अगर आपने सेल किया है तो INVESTING में प्लस करेंगे। अगर आपका लॉस है तो आपको मालूम है ऑपरेटिंग में प्लस करेंगे, और अगर डेप्रिसिएशन है वो भी ऑपरेटिंग में प्लस होता है। अगर आपने परचेज़ किया है तो INVESTING में माइनस होगा और आपका प्रॉफिट भी ऑपरेटिंग में क्या होगा, माइनस होगा। ये आपने किया हुआ है, यानी कि इस अकाउंट से कहीं ना कहीं कोई इम्पैक्ट जाने वाले हैं। सर सवाल किस तरह का आएगा, इस तरह की बातें भी तो आप हमें बताइए। बिल्कुल आपको बताएंगे हम लोग। यानी कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे आपने ऑपरेटिंग एक्टिविटी में छोटे सवाल किए थे, यहाँ भी मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए आपको यहाँ एक बैलेंस शीट दे रखी है, आपको यहाँ बैलेंस शीट दे रखी है और यहाँ पे आपको दे दिया 2019 और यहाँ दे दिया 2020, 2019 और 2020 दे दिया और यहाँ लिख दिया आपको बिल्डिंग लिख दिया, और यहाँ बिल्डिंग आपको ईयर उल्टे भी दे सकते हैं, वो ज़्यादातर उल्टे लिखे होते हैं। मैंने कहा 2019 और 2020, आप भी लिख दीजिए यहाँ 2020 और इसको कर दीजिए अब 2019। बिल्कुल बुक के तरीके से चलते हैं।
यहाँ बिल्डिंग आपको अस्सी हज़ार की दे रखी है, यहाँ बिल्डिंग आपको एक लाख की दे दी। अब आप क्या कहोगे, सर अस्सी हज़ार से मेरी बिल्डिंग एक लाख की हो गई, इसका मतलब क्या माने, कोई और इन्फॉर्मेशन नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, सर अस्सी हज़ार से मेरी एक बिल्ड, एक बिल्ड, एक लाख की बिल्डिंग हो गई, इसका मतलब मेरी क्या हो गई। और आई थिंक सो आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं एक बार वापस आ रहा हूँ क्वेश्चन के बीच में, आप इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लिए यहाँ पे, ये बहुत हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अब मैं दोबारा आ रहा हूँ यहाँ पे, अस्सी हज़ार से मेरी बिल्डिंग एक लाख की हो गई है, इसका मतलब मेरी क्या हुई कि मैंने यहाँ पे बीस हज़ार रुपये की बिल्डिंग को क्या कर लिया, परचेज़ कर लिया। ट्वेंटी थाउजेंड की बिल्डिंग को मैंने क्या करा है, परचेज़ करा है। ये मेरा कंक्लूज़न निकल के आ रहा है, purchase twenty thousand building was purchase. और अगर हमने परचेज़ करी है तो क्या करेंगे उसको हम लोग, ये भी हम लोगों ने फॉर्मेट किया था, अगर हम कोई चीज़ परचेज़ करेंगे तो हम इसको क्या करेंगे, इन्वेस्टिंग में माइनस कर देंगे क्योंकि मेरे पास से पैसा चला गया। सर यहाँ कोई अकाउंट वकाउंट नहीं बनाएंगे क्या? अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल तरीके से भी आप यहाँ पे एनालाइज कर सकते हो। लेकिन अगर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन जानकारी दे रखी होती तो जो मैं आपको फॉर्मेट बनाया हम लोगों ने वो फॉर्मेट भी बनाता। चलिए जी, एक बैलेंस शीट आपको और दी, मैंने थोड़ा सा आपको एनालाइज कराने की यहाँ पे कोशिश करी है यहाँ पे, यानी कि दो हज़ार आपको वही बीस दे रखा है, दो हज़ार उन्नीस दे रखी है, ये मुझे यहाँ बिल्डिंग दे रखी है मेरे को, मेरी बिल्डिंग यहाँ पे सिक्सटी थाउजेंड की थी, अब मेरी बिल्डिंग कितने की हो गई है, मेरी बिल्डिंग हो गई है कितने रुपए की, मान लीजिए ट्वेंटी एट थाउजेंड की हो गई है। अब मैं क्या मानूंगा, अरे सर यहाँ तो बिल्डिंग कम हो गई है और कोई जानकारी आपको गिवन नहीं है, तो हम क्या मानेंगे बेटा, यानी कि मेरी बिल्डिंग सिक्सटी से ट्वेंटी एट थाउजेंड हो गई है, इसका मतलब मेरा क्या हुआ, मेरी बिल्डिंग कम हो गई है, तो इसका मतलब मेरी बिल्डिंग क्या हो गई है, सेल हो गई है। जैसे मैंने यहाँ माना कि यहाँ पे मैंने बिल्डिंग को क्या किया है, परचेज़ किया है, ऐसे मैं क्या मानूंगा, यहाँ पे मेरी बिल्डिंग क्या हो गई, सेल हो गई थर्टी टू थाउजेंड बिल्डिंग, यानी जो बिल्डिंग की वैल्यू में गिराव आया वाज सोल्ड, यानी कि मेरी बिल्डिंग क्या हो गई है, सेल हो गई है बत्तीस हज़ार से। तो बत्तीस हज़ार रुपये क्या करूँगा, यस मैं प्लस कर दूंगा मेरी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बनाते समय। कैसे करूँगा वो अभी एग्जाम्पल के थ्रू हम क्लियर करेंगे। और ये अगर मैंने परचेज़ किया है तो मैं माइनस कर दूंगा और सेल किया है तो मैं प्लस कर दूंगा। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे काम करूँगा। अब मैं आपके सामने इसके बाद सीधा एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन जो है वो लेके आऊँगा, जो इलिस्ट्रेशन नंबर थर्टी फाइव होगा, वो हम लोग डिस्कस करेंगे और उसको बना के दिखाएंगे ताकि हम मैक्सिमम एग्जाम्पल हम यहाँ पे कवर कर पाएँ। तो इलिस्ट्रेशन नंबर थर्टी फाइव के थ्रू हम इस बात को यहाँ समझेंगे। इलिस्ट्रेशन नंबर थर्टी फाइव आपके सामने है, देखते हैं यहाँ पे ग्लोबल लिमिटेड है, मशीनरी की वैल्यू दे रखी है, देखिए आपको दो हज़ार उन्नीस में दे रखी है आठ लाख साठ हज़ार और दो हज़ार बीस में दे रखी है आपको नौ लाख पचास हज़ार। यानी कि इन्होंने, जैसे हम लोग कह रहे थे बैलेंस शीट की वैल्यू ऐसे भी दे सकते थे, लेकिन उन्होंने हमें नॉर्मल तरीके से यहाँ पे वैल्यू दी है, उन्होंने दो हज़ार उन्नीस में दी है और ये दो हज़ार बीस में वैल्यू दी है हमें उन्होंने। तो दो हज़ार उन्नीस में कितनी वैल्यू बताई इन्होंने, एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को जो वैल्यू बताई है, यहाँ स्पेस की कमी है, मैं कहीं और लिख दूंगा ये एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस और ये इकतीस मार्च दो हज़ार बीस। पहले वैल्यू कितनी थी हमारी, तीन लाख साठ हज़ार थी, फिर वैल्यू कितनी हो गई है, नौ लाख पचास हज़ार हो गई है। इसके अलावा उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन और भी दी है कि डेप्रीशिएशन कितना था हमारे पास ड्यूरिंग द ईयर, चालीस हज़ार का था। ये देखिए extra information, in the beginning of year, साल की शुरुआत में एक मशीनरी को पच्चीस हज़ार में बेच दिया जिसकी वैल्यू कितनी थी, बीस हज़ार रुपये की थी। यानी कि बीस हज़ार की चीज़ को पच्चीस हज़ार में बेच दिया, इसका मतलब पाँच हज़ार रुपये का मुझे क्या हो गया है, फ़ायदा भी यहाँ पे हो गया है। और calculate cash flow from investing activity ये निकलवाना चाहते हैं। एक बार क्वेश्चन के फिगर आप नोट कर लीजिए, चाहे तो आप बना लीजिए इसको, मैं इसको करके दिखाता हूँ कैसे इन्होंने इसको करके दिखाया है। यानी कि जब इलस्ट्रेशन नंबर हम 35 की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब इन्होंने जो बैलेंस दिखाने होंगे तो बैलेंस उन्होंने मैं कैसे दिखाए वो बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे नॉर्मली हम जब ये बातें कर रहे हैं, ये मेरी बैलेंस शीट बनी हुई है। इस बैलेंस शीट के अंदर में उन्होंने क्या करा, मुझे जैसे दो ईयर दे देते हैं, इन्होंने मुझे बताया इकतीस मार्च 2020 और इकतीस मार्च 2019 को मुझे यहाँ बताया इन्होंने वैल्यू जो दे रखी है, डब्ल्यू डी वी वैल्यू दे रखी है, यानी कि बुक वैल्यू उनकी दे रखी है मुझे मशीनरी की, जैसे मैंने भी आपको समझाया क्वेश्चन ही इन्होंने, यहाँ पे इन्होंने वैल्यू दी मुझे, ये वैल्यू ओपनिंग वैल्यू दी मुझे आठ लाख साठ हज़ार की दी है और क्लोजिंग वैल्यू मुझे दी है इन्होंने नौ लाख और पचास हज़ार रुपये की वैल्यू दी है। साथ में मुझे इन्फॉर्मेशन दे दी है कि डेप्रीशिएशन कितना था, कि इलस्ट्रेशन नंबर थर्टी फाइव कर रहा हूँ मैं, यो मेरा डेप्रीशिएशन जो आया है, जो मेरा डेप्रीशिएशन दिया था ड्यूरिंग द ईयर, मुझे दिया उन्होंने चालीस हज़ार रुपये का डेप्रीशिएशन मेरा ड्यूरिंग द ईयर चार्ज हुआ है। और एक मशीनरी है जिसकी पच्चीस हज़ार में सेल कर दिया गया। आपने क्वेश्चन में पढ़ ही लिया, machinery was sold for twenty five thousand. ये आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रखा है, twenty five thousand, book value कितनी थी उसकी, बीस हज़ार रुपये थी। बस इन्होंने कहा cash flow from investing activity बता दीजिए। बिल्कुल उस फॉर्मेट को हम बिल्कुल बना देंगे, कोई दिक्कत वाली बात हमारे पास नहीं है। लेकिन उससे पहले हमें छोटा सा एक वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा। तो हमें किसका अकाउंट बनाना पड़ेगा, यस हमें मशीनरी का अकाउंट बनाना पड़ेगा। और देखिए ये आपके सामने मशीनरी का अकाउंट बन करके तैयार हो गया है। ये मेरा मशीन अकाउंट है। यहाँ क्या करेंगे मशीन अकाउंट में, सबसे पहले यहाँ बैलेंस आएगा, जैसा भी आपको समझाया था हमने, ओपनिंग बैलेंस यहाँ आएगा, क्लोजिंग बैलेंस यहाँ आ जाएगा। ओपनिंग बैलेंस कितना दिया है मुझे, यहाँ आठ लाख साठ हज़ार दिया है और क्लोजिंग बैलेंस मुझे दे दिया है नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब मैंने तो दो ही वर्ड याद रखे हैं, मैं ऐसे ही याद कराता हूँ, श्रीलंका डरपोक और यहाँ पे कौन है, पास है, और हमारा क्या है, पड़ोसी है, पास पड़ोसी है हमारे पास। अब यहाँ पे इन फिगर्स को हम एनालाइज करेंगे। यहाँ हमने एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी, अगर कुछ नहीं दे रखा होता तो मैं क्या मानता, आठ लाख साठ हज़ार से मेरी एसेट की वैल्यू नौ लाख पचास हज़ार हो गई है, इसका मतलब मैंने नब्बे हज़ार रुपये की मशीनरी को और ख़रीद लिया, तो नब्बे हज़ार रुपये मैं आउटफ्लो मान लूँगा। लेकिन मुझे कुछ अतिरिक्त जानकारियाँ दे रखी हैं, एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रखी हैं, तो उनका मैं कैसे यहाँ यूज करूँगा देखिए।
चालीस हज़ार का डेप्रिसिएशन है, एक मशीन है जिसकी बुक वैल्यू बीस हज़ार थी, आज उसकी कीमत बीस हज़ार पच्चीस में भेज दी है। पहली बात तो फ़ायदा कितना हो गया, पाँच हज़ार। यहाँ लिखते हैं by by bank account. Sale कितने में करी साहब मैंने, आप कहेंगे सेल आपने बीस हज़ार में करी है, सॉरी सेल मैंने कितने में करी है बेटा, पच्चीस हज़ार में करी है। मैं दोबारा लिख देता हूँ, क्लियर होनी चाहिए चीज़, पच्चीस हज़ार में। अब यहाँ पे क्या हुआ, मशीन बेचोगे तो सेल लॉस, लॉस तो हुआ नहीं है, प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट यहाँ आ जाएगा हमारे पास है बिल्कुल। एस पी एल ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, यहाँ पे प्रॉफिट आ जाएगा, प्रॉफिट कितना आ जाएगा मेरा यहाँ, पाँच हज़ार आ जाएगा मेरा प्रॉफिट। अच्छा श्री अलंका की जगह तो यहाँ पे प्रॉफिट आ गया, डी का मतलब डेप्रीशिएशन, बाय डेप्रीशिएशन कितना है मेरे पास टोटल डेप्रीशिएशन मेरे पास चालीस हज़ार रुपये का दे रखा है। यानी कि मैं जो जो इन्फॉर्मेशन मुझे पता थी मैंने इस क्वेश्चन में वो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे रख दी हैं। अब मैं इसका बैलेंस निकालूंगा। बैलेंस मेरा कितना आ रहा है बेटा, अब मैं चेक करके देखता हूँ मेरा बैलेंस कितना आ रहा है। यहाँ पे बैलेंस मेरा दस लाख पंद्रह हज़ार आया ये। अब मैं टोटल करके देखता हूँ, ये भी दस लाख पंद्रह हज़ार। अब मैंने यहाँ डिफरेंस निकाला, डिफरेंस मेरा आ गया एक लाख और पचास हज़ार। तो मैं इसको क्या मानूंगा, ये मेरा बैलेंसिंग फिगर निकल के आ जाएगा टू बैंक अकाउंट, और मैं यहाँ क्या लिखूँगा इसको, यस इसको मैं यहाँ परचेज़ लिखूँगा। तो इस पूरे अकाउंट से मुझे क्या क्या फिगर पता लगी वो देख लेता हूँ। काफ़ी चीज़ दे रखी थी, ये मुझे यहाँ परचेज़ का फिगर पता लग गया है, ठीक है। मुझे यहाँ पे आपको एक अमाउंट मुझे सेल का भी यहाँ पे दिया हुआ था, तो यानी कि मैं इस अकाउंट से क्या क्या चीज़ें उठा के लेके जाऊँगा। मैंने बताया था ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस का कुछ नहीं होगा, आपने सेल किया है, आप इन्वेस्टिंग में प्लस करेंगे, ये आपका डेप्रीशिएशन था, ये आप ऑपरेटिंग में क्या करेंगे, आ, ये डेप्रीशिएशन था चालीस हज़ार का, चालीस हज़ार का डेप्रीशिएशन था, ये प्लस करेंगे, और पच्चीस हज़ार की सेल थी वो ऊपर हो गई थी, ये इन्वेस्टिंग में प्लस करेंगे, ये ओपनिंग क्लोजिंग का कुछ नहीं करते, ये आपका प्रॉफिट हुआ है, ये ऑपरेटिंग में माइनस हो जाएगा, और जो आपकी ये परचेज आई है वो इन्वेस्टिंग में क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। तो ये मेरे को अकाउंट से ये सारी फिगर्स मुझे मिलती हैं, और इन फिगर्स को मुझे क्या करना है, यहाँ पे यूटिलाइज़ करना है। तो मेरे पास यहाँ पे मैंने क्या करा है, ये जो इन्वेस्टिंग का फिगर है मैंने माइनस का, और ये इन्वेस्टिंग का फिगर प्लस का, इनको मैं यहाँ पे यूटिलाइज़ करूँगा और CASH FLOW STATEMENT बनाऊँगा ऑपरेटिंग एक्टिविटी के बाद ये इन्वेस्टिंग की। ऑपरेटिंग का मैं नहीं बना रहा हूँ, जब ऑपरेटिंग का बनाऊँगा तो वहाँ पे आपने देखा होगा डी पी ली डी पी में ये डेप्रीशिएशन वहाँ पे प्लस हो जाता था और ये जो प्रॉफिट था वो माइनस हो जाता था। जब पूरा क्वेश्चन करेंगे तो वहाँ ज़रूर इस तरह की हम बातें करेंगे। तो यहाँ पे हम CASH FLOW STATEMENT में किस तरीके से इसको डिपिक्ट करेंगे वो बता देता हूँ। ये मेरे पास करूँगा CASH FLOW FROM INVESTING ACTIVITY, बहुत छोटा सा बनता है, मैंने अभी आपको बताया भी था। इन्वेस्टिंग activities, ये मेरा बनेगा। यहाँ मैं किस तरह से बनाऊँगा, इस तरह से बनाऊँगा, बस प्लस करूँगा अगर कोई चीज़ मेरे पास पैसा आ रहा है तो यहाँ मैं लिखूँगा sale of machinery. Sale of machinery, machinery को मैंने कितने में सेल करा, पच्चीस हज़ार में किया, माइनस करूँगा बेटा यहाँ मैं क्या, परचेज ऑफ, यहाँ पे मेरा मशीनरी आ जाएगा एक लाख और पचास हज़ार रुपये का मेरा परचेज मैंने किया था। अब मैं नेट ऑफ निकाल लूँगा, नेट ऑफ निकालने के बाद मेरा वन ट्वेंटी फाइव आ गया नेगेटिव में, इसको बोलेंगे कैश आउटफ्लो या cash used in I A. I A का मतलब क्या है, आप आई ए नहीं लिखेंगे, आप पूरा लिखेंगे cash used in investing activity. I hope this is clear. तो इस तरीके से मैंने एग्जाम्पल नंबर थर्टी फाइव आपको कराया। तो थर्टी फाइव एग्जाम्पल जो है आप इसका क्या कर लीजिए, एक बार स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले लीजिए और आप एग्जाम्पल नंबर थर्टी फाइव जो है वो आपका सोल्यूशन तैयार है, आप इसको यहाँ सॉल्व करेंगे। तो यहाँ साथ साथ में मैं आपको एक छोटा सा काम बता रहा हूँ, मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन दे रहा हूँ जिस पे आप कोशिश करिए, आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर बताइए मुझे कि cash flow from investing activity का आंसर आपका कितना आया है। मैं यहीं पे आपके सामने एक क्वेश्चन यहाँ पे क्या कर रहा हूँ बेटा, फ्रेम कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। आप देखिए, आपको वो क्वेश्चन तैयार करके दिखाना होगा मुझे। वो क्वेश्चन क्या होगा आप देखिए, यहाँ इस क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है, cash flow from investing activity निकालना है। जैसे मैंने यहाँ निकाला था, आपको क्या दिया है, आपको एक बैलेंस शीट गिवन है, उस बैलेंस शीट में आपको ये फिगर इस तरह से गिवन है, जैसे अभी यहाँ गिवन थी इकतीस मार्च दो हज़ार बीस, इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस। देखते हैं कौन-कौन हमें कमेंट, कमेंट बॉक्स में, आ, इनके जवाब हमें देगा। यहाँ आपको दे रखा था एक बिल्डिंग की वैल्यू यहाँ दे रखी है, बिल्डिंग की वैल्यू आपकी थी दो लाख रुपए की बिल्डिंग थी, अब वो कितनी हो गई, दो लाख चालीस हज़ार रुपये की, दो लाख चालीस हज़ार की। अब यहाँ पे आपको कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रखी है, आपको, आपको साथ में कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है, जैसे अभी पिछले वाले सवाल में दे रखी थी। वो इन्फॉर्मेशन क्या है, ये बैलेंस शीट के बाहर है, ये बैलेंस शीट के अंदर नहीं है, वो तो जगह नहीं है तो हम कर रहे हैं। डेप्रीशिएशन ड्यूरिंग द ईयर दे रखा है आपको, डेप्रीशिएशन ड्यूरिंग द ईयर आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ का दे रखा था, जैसे वहाँ पे चालीस हज़ार का दे रखा था और दे रखा था। यहाँ पे कोई हमारे पास मशीनरी है, उसका कोई हिस्सा हमारा बिक गया था, यानी कि हमारे पास ये बिल्डिंग था, building, building part of building लिख देते हैं यहाँ पे, क्लियर रहे आपको, part of building sold for rupees, कितने रुपए के हमारी बिल्डिंग का जो पार्ट बिक गया बता देता हूँ, सोल्ड फॉर रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड और उसकी बुक वैल्यू हमें बारह हज़ार रुपये दे रखी थी। मैं फिर से रिपीट कर दूंगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का हमने नाम लिख दिया है, यस अभी इसका नाम रख देते हैं बाइडन लिमिटेड। अभी बाइडन जी फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट बने हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के। तो ये आपको क्या करना है, मेरे को बताना है कि इसमें cash flow from investing activity कितना आएगा। ओपनिंग बैलेंस दो लाख, क्लोजिंग बैलेंस दो लाख चालीस हज़ार, डेप्रिसिएशन ड्यूरिंग द ईयर आपको दस हज़ार दे रखा है, और बिल्डिंग का जो पार्ट है वो सेल कर दिया है एक पंद्रह हज़ार में, जिसकी बुक वैल्यू थी बारह हज़ार रुपये। अब मैं थोड़ा आगे की तरफ बढ़ूंगा बेटा और आपको एक नई चीज़ और आपको साथ में अब मैं कराऊंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये इतनी इंपॉर्टेंट है कि अगर सीबीएसई में दस बार सवाल पूछा गया है तो सात बार इसी से पूछा जाता है। पता नहीं क्यों इतना पसंद है। यानी कि बिल्कुल यही अकाउंट करेंगे, यानी कि वैन आपने क्लास इलेवन में भी किया था, when provision for depreciation account is maintain, when provision for depreciation account is maintained. दोबारा बोल देता हूँ, when provision for depreciation account is maintained. इसका एक नाम और भी है, इसको बोलते हैं हम एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। इसके ऊपर आपके लिए बिल्कुल एक सवाल लेके आएंगे हम लोग, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। काफ़ी कोशिश करेंगे, काफ़ी प्रैक्टिस करनी है हमें इस चीज़ की। When provision for depreciation account is maintain, इसमें आपके दो अकाउंट बनते हैं बेटा। एक सबसे पहले एक अकाउंट बनता है जिसको बोलते हैं फिक्स एसेट अकाउंट। जैसा आज हमने अकाउंट बनाया है वैसे ही जो पहले वाले क्वेश्चन नंबर 35 के लिए बनाया था इलस्ट्रेशन के लिए, ये एक मेरा फिक्स एसेट का अकाउंट बनेगा मेरा। और साथ साथ में एक अकाउंट और बनता है, पहले हम फॉर्मेट बनाना सीख लेते हैं, उसका नाम है प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट। इस अकाउंट का एक नाम और भी दे सकता हूँ मैं, उसका नाम दे सकते हैं हम लोग क्या, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट। इसका नाम एक और भी दे सकते हैं हम, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट। ये क्लास 11 में किया होगा। क्लास 11 में कई टीचर्स इसको कराना पसंद नहीं भी करते हैं, तो इससे कोई बात नहीं है। तो ये हमारे अकाउंट बनते हैं। इन दोनों अकाउंटों में एक तालमेल है, वो तालमेल मैं समझाऊंगा आपको। नॉर्मली क्या होगा, यहाँ पे आपको बैलेंस दिया होगा जैसे भी हमने समझाया आपको, यहाँ ओपनिंग बैलेंस गिवन होगा आपको, और यहाँ पे आपको क्या होगा, क्लोजिंग बैलेंस गिवन होगा एसेट्स का। ऐसी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के भी बैलेंस रखे होते हैं, इनके बैलेंस हमेशा क्रेडिट होते हैं क्योंकि दे आर द प्रोविजंस, और प्रोविजन के बैलेंस हमेशा क्रेडिट होते हैं। तो यहाँ लिखेंगे by balance brought down, opening balance आपका इधर आ जाएगा बेटा यहाँ, और क्लोजिंग बैलेंस आपका क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ आ जाएगा। ये ओपनिंग बैलेंस यहाँ क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा। ये हमारा अकाउंट बनता है। अब जब भी मशीन बिकेगी आपकी, तो मैंने बताया था आपके तीन टुकड़े हो जाते हैं जिनका नाम हम देते हैं एस एल डी, यानी कि क्या बोलते हैं, श्री लंका डरपोक। इसका मतलब वैसे सेल होता है, इसका मतलब लॉस होता है, और इसका मतलब क्या होता है यहाँ पे डेप्रिसिएशन होता है। और यहाँ पे क्या आता है, दो वर्ड लिखे थे हम लोगों ने, पास पड़ोसी, यानी कि परचेज कितना है और प्रॉफिट कितना है।
तो मैं यहाँ क्या लिखूँगा बेटा, यहाँ मैं सबसे पहले क्या लिखूँगा, बाय बैंक अकाउंट, ब्रैकेट में sale by S P L loss. तो एस पी एल लॉस जो है ना बेटा, अगर प्रॉफिट होता तो इधर आ जाता है, इसलिए यहाँ पे लिखते हैं इसको हम एस पी एल प्रॉफिट। ठीक है जी। अब हमारे पास आ जाता है डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन की जगह बस हमें एक शब्द का चेंज करना है और यहाँ क्या वर्ड लिखना है, यस प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, बस ये वर्ड चेंज हो जाएगा। और ये जो डेप्रिसिएशन है वो यहाँ ट्रांसफ़र होता है, हमेशा याद रखेंगे, क्लास इलेवन में भी करते थे, वो डेप्रिसिएशन यहाँ ट्रांसफ़र होता है और यहाँ नाम क्या लिखते हैं, टू मशीन अकाउंट। ये वो डेप्रिसिएशन होता है जो मशीन हमने बेच दी है, इसको बोलते हैं डेप्रिसिएशन ऑन सोल्ड एसेट। जो एसेट हमारी बिक गई है उसका क्या है बेटा, ये डेप्रिसिएशन है, वो हम लोग यहाँ पर दिखा देंगे, डेप्रिसिएशन ऑन सोल्ड एसेट। तो यानी कि ये, ये जो चीज़ें हैं दोनों के अमाउंट जो होते हैं वो सेम हमारे पास आते हैं। ये डेप्रिसिएशन जो मशीन बिकी है इन दोनों का कोऑर्डिनेशन हमें बनाना है। अब उसके बाद अकाउंटों को बैलेंस करते हैं, यहाँ डिफरेंस आता है तो उसका बोलते हैं इसको हम लोग टू बैंक अकाउंट, ब्रैकेट में लिख देंगे क्या, परचेज लिख देंगे बेटा, क्या लिख देंगे, परचेज। पहले भी आया था आ, हमारे पास क्या, पास पड़ोसी परचेज या प्रॉफिट। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ बैलेंस फिगर आता है, उसको बोलते हैं हम लोग by S P L, S P L बोलते हैं और ब्रैकेट में लिखते हैं depreciation. Depreciation during the year जो होता है वो आ जाता है हमारे पास यहाँ पे। मैंने फिर से बोलता हूँ कौन सा डेप्रिसिएशन आ जाता है, जो ड्यूरिंग द ईयर हम लोगों ने डेप्रिसिएशन चार्ज किया है वो हमारे पास आ जाता है। अब आपको क्या करना है बेटा, ये आपने जो सेल का फिगर है हमेशा याद रखना, मैंने आपको एक पहचान बताई है, जब भी आप करेंगे CASH FLOW STATEMENT तो क्रेडिट साइड के आइटम हमेशा प्लस होते हैं और डेबिट साइड के आइटम हमेशा माइनस होते हैं। तो जो सेल है, ये जो सेल करा है वो इन्वेस्टिंग में आपका प्लस होता है, लॉस जो है वो ऑपरेटिंग में प्लस होता है। ये वाले डेप्शन का कुछ नहीं होता, इस, इसका और इसका कुछ नहीं होता, क्योंकि इनका इफेक्ट क्या हो जाता है, नलीफाई हो जाता है। ये इधर आ रहा है, इधर आ रहा है, सेम अमाउंट के आ रहे हैं। इधर वाले आइटम हमेशा मैं प्लस करता हूँ, मैंने बताया था, इधर वाली माइनस करता हूँ तो कोई इफेक्ट नहीं आएगा। इसकी जगह ये वाला जो डेप्रिसिएशन है वो ऑपरेटिंग में क्या कर देते हैं हम, प्लस कर देते हैं। बाकी देखते हैं, ये ख़त्म ही हो गया था। परचेज है आपको मालूम है, इन्वेस्टिंग में माइनस है, प्रॉफिट है आपको मालूम है, ऑपरेटिंग में क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। तो ये सारे इफेक्ट हम लोगों को यूज में लेने होंगे। ये तब करेंगे जब हम प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट के भी बैलेंस अगर हमें दे रखे हों तो हम इस काम को करके दिखाएंगे। तो कैसे करते हैं इन क्वेश्चंस को हम लोग, वो बिल्कुल हम जानने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। ये मैंने आपको बताया, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत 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 वेरी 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 जितने लगा सकें आप वेरी लगा दीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, ये आपको आना चाहिए। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, एक सिंपल है, उसमें कुछ नहीं, कोई भी अगर आपको इन्वेस्टमेंट का अकाउंट बनाना हो तो इन्वेस्टमेंट का अकाउंट भी बनाया जा सकता है। बिल्कुल उसका फॉर्मेट क्या होगा, बिल्कुल सेम ही होगा, वो भी आपको बताएंगे आने वाले टाइम में हम लोग इसको। तो ये आप एक बार कॉपी कर लीजिए। अगर यहाँ पे फिक्स एसेट में मशीन बिल्डिंग है वो भी आ सकते हैं और इसकी जगह इंटेंजिबल एसेट भी आ सकते हैं, लेकिन वहाँ बस डेप्रिसिएशन की जगह क्या वर्ड लगा देंगे, वहाँ पे हम लोग अमोर्टाइजेशन वर्ड यूज़ कर लेंगे। क्या वर्ड यूज़ कर लेंगे? अमोर्टाइजेशन। क्या कर लेंगे वर्ड हम लोग क्या कर लेंगे, यूज़ कर लेंगे। बाकी ट्रीटमेंट जो है बिल्कुल सेम है। एक क्वेश्चन के थ्रू आपको समझाने की यहाँ पे हम कोशिश करेंगे। देखिए बेटा किस तरीके से मैं इसको करने वाला हूँ इस क्वेश्चन को। ये पूरा फुल फ्लैश क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कैसे कर सकते हैं। ये मैं आपको एक इलिस्ट्रेशन के थ्रू ही समझाने की बात करूँगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट इलिस्ट्रेशन मार्क कर दीजिए। ये है इलिस्ट्रेशन नंबर आपका 36। आप इलिस्ट्रेशन को कॉपी कर लीजिए और जब भी आप इस वीडियो को देखें तो इलिस्ट्रेशन को ज़रूर सामने रखें। इलिस्ट्रेशन नंबर 36, इसमें ओपनिंग बैलेंस आपको दे रखा है। पहले तो उन्होंने cash flow for investing activity चाहिए, लेकिन हमें अकाउंट बनाने पड़ेंगे तभी हम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का आंसर निकाल सकेंगे। मैं आपसे कह रहा हूँ यहाँ ऐसा कुछ नहीं दे रखा होता, मान लीजिए कुछ नहीं है ऐसा, इतना तो आप कर ही चुके हैं। आपके जो मशीन की वैल्यू 4 लाख से 4,20,000 हो गई, क्या मानोगे आप? आप कहेंगे सर 20,000 की बढ़ गई, मैं परचेज मान लेता, मान ली बात ठीक है, परचेज है तो इन्वेस्टिंग में माइनस हो जाएगा। अच्छा सर ये डेप्रिसिएशन 1 लाख से 1,10,000 है, यानी कि यस 10,000 का डेप्रिसिएशन आ गया ड्यूरिंग द ईयर। इसकी जगह है प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन भी यूज करते थे, पहले हमने काफ़ी सवालों में किया है, 10,000 रुपये ऐड कर लेते। सर पेटेंट 280 से 160 हो गए, इसका मतलब मेरे पेटेंट जो है कम हो गए, और जो पेटेंट्स अगर मेरे कम होते हैं तो क्या मानता हूँ मैं, यस मेरे पेटेंट ये रिटर्न ऑफ हो गए होंगे। रिटर्न ऑफ हो गए होंगे तो ऑपरेटिंग में क्या कर देते थे हम, प्लस कर देते थे। लेकिन यहाँ दिल्ली दूर है, दिल्ली दूर होने का मतलब क्या है, यहाँ कुछ जानकारियाँ दे रखी हैं कि during the year machine costing, एक मशीन जिसकी वैल्यू 40,000 है, कॉस्टिंग को अंडरलाइन करा जाए, जिसकी कीमत 40,000 है, जिस पे अभी तक का दूर डेप्शन कितना है 24,000 है, कितने में बेच दिए 20,000 में। यानी कि मोटी मोटी बात कहूँ 40,000 की चीज़ है, आज तक का डेप्शन 24,000 है, वैल्यू रह गई है 16,000, मैंने इसको 20,000 में बेच दिया, मतलब 4,000 रुपये का मुझे क्या हो गया है बेटा, प्रॉफिट हो गया। मुझे 4,000 रुपये का क्या हो गया बेटा, प्रॉफिट हो गया है। यहाँ पे मैं अभी अकाउंट बनाऊंगा, देखो यह मशीन के बैलेंस हैं, एक्यूमुलेटेड डेप्शन के बैलेंस है, और ये एडजस्टमेंट मुझे यहाँ दे रखी है, तो इस एडजस्टमेंट को मैं कैसे यूज़ करूँगा उस क्वेश्चन में वो बताता हूँ। यानी कि मशीन 40,000 की जिसकी कॉस्टिंग थी, डेप्शन 24,000 का था, उसको मैंने 20,000 का बेच दिया और मुझे 4,000 का प्रॉफिट हो गया। उसको कैसे मैं डिपिक्ट करूँगा बिल्कुल जानकारी लेंगे। और पेटेंट से हमारे पास वो भी रिटर्न ऑफ हुए हैं 40,000 के, तो हमें पेटेंट का भी अकाउंट बनाना पड़ेगा, वो बना लेंगे। इसका सिंपल अकाउंट बनेगा, एक ही अकाउंट बनेगा। ये रिटर्न ऑफ हो गए हैं, इसका मतलब ये अमोर्टाइजेशन है। और कुछ पेटेंट्स को 20,000 के प्रॉफिट बेचा है, कितने का बेचा है नहीं पता, 20,000 के कैसे बेचा है, प्रॉफिट बेचा है, तो हम अकाउंट बनाएंगे, उसके थ्रू हम कुछ फिगर निकालने वाले हैं। उसके बाद हम cash flow from investing activity निकालेंगे। तो पहले समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे हम इन क्वेश्चंस को यहाँ पे करें।
ये देखिए किस तरीके से मैं इस कॉन्सेप्ट को आपके सामने लेके आऊँगा। आपने फिगर आपने देख ही लिए। यहाँ मैं क्या बनाने वाला हूँ, अब मैं एक मशीनरी अकाउंट यहाँ बनाने वाला हूँ। ये आपके सामने एक मशीन अकाउंट बन रहा है, आप भी चाहें तो साथ साथ में बना सकते हैं। और एक और बनेगा बेटा यहाँ पे क्या, ये मशीन अकाउंट बन गया और दूसरा बनेगा मेरे पास क्या, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट। ये मेरा क्या बन के आ गया बेटा, यस एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट मेरा यहाँ पर बन करके आ गया है बेटा। ये देखिए कैसे करेंगे यहाँ पे हम लोग, ये मशीन अकाउंट और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट आ गए, तो इनके हम बैलेंसेस को यहाँ पे उतार देते हैं। मैंने वर्किंग नोट मैंने बनाया टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। आपने क्वेश्चन में पढ़ा होगा, एक बार और फिर क्वेश्चन दिखा देता हूँ, मैं बार बार नहीं दिखा पाऊँगा। ये मशीन का ओपनिंग बैलेंस जो दे रखा है आपको दे रखा था चार लाख, और यहाँ आपको मशीनरी का क्लोजिंग बैलेंस दे रखा है चार लाख और बीस हज़ार रुपये आपको दे रखा है। इसके अलावा आपको यहाँ पे एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का ओपनिंग बैलेंस एक लाख दे रखा है। तो बस बच्चा यहाँ लिख देता है बैलेंस, वो ये ध्यान रखना है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ आते हैं, इसके बैलेंस उल्टे होते हैं, डेबिट और क्रेडिट, डेबिट और credit. By balance brought down कितना लिखेंगे यहाँ, एक लाख लिखेंगे, और यहाँ क्या लिखेंगे, टू बैलेंस क्रेडिट डाउन एक लाख और दस हज़ार। सर यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ बेटा वो पर्टिकुलर रुपी जो लिखते आ रहे हैं अभी तक आप, वो आप लिखेंगे, ये हम लिख देंगे। अब मुझे जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है मैं उसका यूज़ करूँगा। इन्होंने बताया कि मेरे पास एक मशीन थी जो चालीस हज़ार रुपये की कॉस्टिंग थी, जिसके ऊपर मेरा अभी तक का डेप्रिसिएशन चौबीस हज़ार है। मैंने इसको कितने में बेच दिया है, सोलह हज़ार जिसकी वैल्यू रह गई है, मैंने उसे बीस हज़ार में बेच दिया है, तो चार हज़ार रुपये का मेरा क्या आ गया, प्रॉफिट आ गया। मैंने बताया था मशीन बिकती है तो तीन टुकड़े होते हैं, बाय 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 श्रीलंका डरपोक। सेल कितने में हुई है, लॉस कितना, डेप्रिसिएशन कितना। लॉस है तो इधर आ जाएगा और प्रॉफिट है तो इधर आ जाएगा। तो पहले तो बैंक अकाउंट सेल, सेल कितने में हुई है उसको देखेंगे। सेल बीस हज़ार में हुई है, बाय लिखेंगे यहाँ पे क्या, यस बाय डेप्रिसिएशन लिखेंगे हम लोग। श्रीलंका, लंका तो है, लंका की जगह क्या प्रॉफिट है यहाँ पे टू लिखेंगे, to S P L profit, profit आ जाएगा यहाँ कितना रुपए का, यस चार हज़ार रुपये का मेरा यहाँ पे क्या आ जाएगा प्रॉफिट, मैं यहाँ पे दिखा दूंगा यहाँ पे चार हज़ार रुपये का। और यहाँ क्या लिखेंगे, बाय provision for depreciation. Depreciation कितना है मेरे पास, मैंने देखा मेरा डेप्रिसिएशन कितना है, ये मेरा टोटल डेप्रिसिएशन अभी तक का कितना था, चौबीस हज़ार। ये टोटल डेप्रिसिएशन होता है till the date of purchase till the date of sale. पहले कुछ भी नहीं करूँगा, पहले भाई इसको यहाँ लेके आ जाओ, आधा कलेश ख़त्म है यहाँ पे। यानी कि जो डेप्रिसिएशन जो मेरा है, जो अभी तक का मेरा डेप्रिसिएशन दे रखा था क्वेश्चन में, इसको हमने एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन दे रखा था। मैं आपको वर्ड पढ़वा देता हूँ दोबारा से, ये वर्ड कौन सा दे रखा है, ये है एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन जो था चालीस हज़ार की जो कॉस्टिंग वाली जो चीज़ थी मेरे पास। यहाँ मैं क्या करूँगा, इस चौबीस हज़ार को यहाँ पे मैं ट्रांसफ़र कर दूँगा और यहाँ क्या लिखूँगा, टू, कहाँ से आया ये, टू मशीनरी अकाउंट ब्रैकेट में प्रोविज़न फॉर डेप्रिसिएशन। कितना आएगा बेटा यहाँ, चौबीस हज़ार रुपये मेरा यहाँ आ जाएगा। अब उसके बाद मैं इन दोनों अकाउंटों को क्या करूँगा बेटा, यहाँ पे बैलेंस करूँगा, दोनों अकाउंटों को बैलेंस करता हूँ, कितना आएगा देखिए। यहाँ मैंने पहले अकाउंट को यहाँ पे बैलेंस किया, ये आ गया four sixty four, four sixty four. Difference मेरा जो आया बेटा साठ हज़ार रुपये का आ गया, उस साठ हज़ार को क्या मान लूँगा मैं, yes to bank account bracket में क्या लिख सकता हूँ, परचेज। ये परचेज का मेरा फिगर आ गया। आपको मैंने बताया था कौन कौन सी फिगर कहाँ जाएंगी, उस पर भी डिस्कस करेंगे। ये वन थर्टी फोर लिखा, ये मैंने वन थर्टी फोर लिखा, यहाँ पे मेरा कितना आ गया, ट्वेंटी फोर थाउजेंड आ गया डिफरेंस, ये सॉरी थर्टी फोर थाउजेंड मेरा डिफरेंस आ गया। जो थर्टी फोर थाउजेंड का जो मेरा डिफरेंस आया उसको बोलूँगा बाय डेप्रिसिएशन, बाय एस पी एल करके ब्रैकेट में मैं लिख देता हूँ क्या, डेप्रिसिएशन लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। तो ये मेरे पास एंट्री बनती है मेरे को। यहाँ पे मैं, मैं स्टेटमेंट ऑफ पी एल में ट्रांसफ़र करना, बाय डेप्रिसिएशन लिख दीजिए, बल्कि बाय इसको बाय डेप्रिसिएशन करके ब्रैकेट में आप एस पी एल लिख दीजिए, तो और ज़्यादा हमारे लिए क्या होगा बेटा, ये बेहतर होगा हमारे पास। तो इस तरीके से हम यहाँ पे इस चीज़ को कंसीडर करेंगे बेटा हमारे पास, क्योंकि स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल में चला जाता है मेरे पास। आप कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे, दोनों ही चीज़ें एक्सेप्टेबल हैं, क्योंकि अल्टीमेटली कहाँ चला जाता है ये एस पी एल में चला जाता है। चौंतीस हज़ार हो गए। तो यहाँ से मैं कौन-कौन सी फिगर जो है वो मैं यहाँ लेके जाने वाला हूँ वो मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे क्या करूँगा, जो मेरा फिगर है चौंतीस हज़ार रुपये का, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो देखिए पहले तो यहाँ पे क्या चौबीस हज़ार है, यहाँ पे भी क्या है चौबीस हज़ार है। इसका इफेक्ट तो मैंने आपको बताया क्या हो जाएगा बेटा, नलीफाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, नलीफाई हो जाता है इसका इफेक्ट हमारे पास, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। और यहाँ पे क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे आपको बता दूँ मैं, ये वाला फिगर जो है इन्वेस्टिंग में प्लस हो जाएगा, ये जो प्रोविज़न फॉर डेप्रिसिएशन है ये ऑपरेटिंग में प्लस हो जाता है, लेकिन नहीं होगा यहाँ पे क्योंकि इफेक्ट नलीफाई हो गया, इसलिए मैं रुक गया हूँ। इसका क्लोजिंग का बैलेंस कुछ नहीं करते, ये प्रॉफिट हुआ है तो ऑपरेटिंग में क्या करेंगे, इसको माइनस करेंगे और ये सिक्सटी थाउजेंड का इन्वेस्टिंग में माइनस करेंगे और इस चौबीस हज़ार के डेप्रिसिएशन को ऑपरेटिंग में क्या कर देंगे बेटा, प्लस कर देंगे। ये बहुत हमें ज़रूरी है, लेकिन इसको भी हम कंसिडर नहीं करेंगे। मैं बिल्कुल ऐसे लाइन बनाता हूँ, फिर मैं यहाँ पे दो क्रॉस लगाऊंगा ताकि आपको याद रहे कि चौबीस हज़ार को हमें कंसिडर नहीं करना, उसकी जगह ये वाला जो अमाउंट है आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी में प्लस हो जाएगा। तो मेरा यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव था वो इन्वेस्टिंग बनाने का था। तो इन्वेस्टिंग में मेरी दो फिगर जाएंगी। इन्वेस्टिंग में ये मेरा, आ, सेल का फिगर चला जाएगा और ये मेरा परचेज का फिगर चला जाएगा, यानी कि मेरा एक तो यहाँ बीस हज़ार रुपये का फिगर जाएगा और ये मेरा साठ हज़ार का फिगर यहाँ पे जाएगा। तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि इस क्वेश्चन में अभी पिक्चर बाकी है। अभी पेटेंट अकाउंट हमें बनाना था, तो कैसे बनेगा पेटेंट्स अकाउंट वो भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। ये मेरे पास क्या बनाऊंगा मैं, एक यहाँ पे मैं पेटेंट्स अकाउंट भी मुझे क्या करना पड़ेगा, इस सवाल के अंदर मुझे पेटेंट अकाउंट भी क्या करना है बेटा, बनाना है। कैसे बनेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। ये पेटेंट अकाउंट बिल्कुल सिंपल, जैसे हम लोग नॉर्मल एक एसेट का अकाउंट बनाते हैं वैसे बनाएंगे। तो यहाँ मुझे इस सवाल में पेटेंट का बैलेंस भी मुझे दिया हुआ था दो अस्सी और एक साठ। अगर आपने ये एग्जाम्पल कर लिए तो कहीं दिक्कत नहीं आएगी। दो लाख अस्सी हज़ार रुपये और बाय बैलेंस कैरिड डाउन एक लाख साठ हज़ार। आपने ओपनिंग और क्लोजिंग फिगर निकाल दी। अब यहाँ पे आपको वही याद रखना है, श्रीलंका डरपोक और पाकिस्तान, सॉरी ये है हमारे पास पास पड़ोसी, पास पड़ोसी। तो यहाँ पे आपको दे रखा है ड्यूरिंग the year चालीस हज़ार के पेटेंट्स आपके क्या हो गए, राइट ऑफ हो गए। राइट ऑफ हो गए तो क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बाय अमोर्टाइजेशन। कितना लिखा आपने, चालीस हज़ार। अब इन्होंने बताया कि हमने कुछ पेटेंट बेच दिए, बीस हज़ार के प्रॉफिट बेच दिए। तो प्रॉफिट आपका हमेशा यहाँ पे आता है, तो प्रॉफिट वर्ड जो लिख दीजिए यहाँ पे, या गेन वर्ड लिख दीजिए, दोनों ही एक्सेप्टेबल हैं। तो ये लिख दीजिए profit on sale of patent, bracket में एस पी लिख दीजिए, या आप एस पी लिख के ब्रैकेट में प्रॉफिट लिख सकते हैं, दोनों का मतलब चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कितना करेंगे यहाँ पे, अब इसको हम क्या करेंगे, बीस हज़ार का फिगर यहाँ लिख देंगे। अब इस अकाउंट को हम बैलेंस करते हैं, बैलेंस करेंगे तो देखते हैं हमारे पास क्या निकल के आएगा। ये हमारे पास तीन लाख आ गया, ये भी तीन लाख आना चाहिए, डिफरेंस आ गया एक लाख रुपए का। तो उसको क्या मानूंगा, यहाँ मैंने लिखा लॉस तो हो नहीं सकता, और पेटेंट के ऊपर अमोर्टाइजेशन का फिगर भी आ चुका, तो बचा कौन खाली हमारे पास, ये है सेल का बना, तो यहाँ लिख देंगे बाय, हम ब्रैकेट बैंक अकाउंट लिख के ब्रैकेट में क्या लिख सकते हैं, उसको हम लोग सेल लिख सकते हैं, बाय बैंक सेल। अब बात ये आती है कि हमारे पास कौन-कौन से फिगर कहाँ कहाँ लेके जाने हैं, बिल्कुल आपको याद रखना है। अमोर्टाइजेशन है आपका, ऑपरेटिंग में प्लस हो जाएगा, सेल है इन्वेस्टिंग में प्लस हो जाएगा, ओपनिंग क्लोजिंग बुड्ढे हो गए, इनका कुछ नहीं करना, समझ लीजिए ये लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी हो गए हैं। अब ये मार्गदर्शन मंडल में चले गए हैं और सरकार हमारे मोदी जी की चल रही है। और ये क्या आ जाएगा, ये ऑपरेटिंग में प्रॉफिट क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो ये फिगर निकल के आए, लेकिन मेरा टारगेट केवल क्या है, यहाँ मुझे cash flow from operating activity नहीं निकालना, मुझे इन्वेस्टिंग का आंसर निकालना है तो इन्वेस्टिंग में क्या फिगर जाएगी, ये भी नहीं जाएगी, ये भी नहीं जाएगी, इन्वेस्टिंग में फिगर जाएगी केवल ये एक लाख वाली। अब कैसे बनाएंगे, अब हार्डिंग डालेंगे कैश, थोड़ा टाइम ज़रूर लगा है सवाल को करने में। CASH FLOW FROM INVESTING, मेरा अपना भी सवाल एक आपको दूंगा उसके बाद, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप रोक वीडियो को वहीं पॉज कर देना और वहीं आप सॉल्व करना शुरू कर देना चाहे, बिल्कुल आपका निकल जाएगा अमाउंट ये वाला। तो ये आप करेंगे इस तरह से, आप रुपी यहाँ पे लिखेंगे पर्टिकुलर। तो जो पिछला वाला था वहाँ से मेरे पास दो फिगर लेके आया था मैं, सेल की भी थी और परचेज की भी थी। अगर आपको ध्यान नहीं हो तो मैं एक बार दोबारा से ले चलता हूँ। सेल की फिगर में कितना ले जा रहा हूँ, बीस हज़ार, परचेज की फिगर में कितने लेके जा रहा हूँ यहाँ से साठ हज़ार। तो मैं लिख देता हूँ, प्लस लिखूँगा बेटा यहाँ पे क्या, सेल ऑफ मशीन बीस हज़ार माइनस परचेज ऑफ मशीन साठ हज़ार, यानी कि देखने में छोटा था लेकिन थोड़ा खोटा है। हम्म, अब क्या करेंगे, यहाँ से भी मेरे पास क्या फिगर निकल के आई है, यहाँ सेल की फिगर निकल के आई है और सेल की फिगर निकल के आई वो प्लस करेंगे। तो सर क्या कोई ऑर्डर होता है कि पहले प्लस की फिगर लिखने के माइनस की? नहीं, जो आ जाए वो लिख दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सेल ऑफ क्या कहलाएगा बेटा मेरे पास, यहाँ पे मैंने पेटेंट को सेल किया है तो उन्होंने बताया है, तो मुझे यहाँ पे मैं लेना पड़ेगा। यहाँ पे सेल ऑफ पेटेंट मेरा पास कितना आ जाएगा, यहाँ उन्होंने बताया है मुझे एक लाख रुपए का बताया है। अब अल्टीमेटली मैंने सबका निचोड़ निकाला, निचोड़ निकाल के मेरे साठ हज़ार रुपये आ गए। साठ हज़ार रुपये मैं क्या लिखूँगा, ये लिखेंगे मेरा CASH FLOW FROM INVESTING ACTIVITY. I hope ये आपको क्लियर होगा CASH FLOW FROM INVESTING ACTIVITY. अब इसका भी एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको क्लियर हो जाए ये फॉर्मेट कैसे बना है। और आप ये वाला पेज का अगर आपने नहीं लिया हो तो ये भी आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और फॉर्मेट आपको हमने बता ही दिया था। अब मैं आपको आज क्वेश्चन एक बार बना के दिखा रहा हूँ, जो आप मुझसे प्रॉमिस करेंगे कि सर हम बिल्कुल इस क्वेश्चन को करके दिखाएंगे, तो वो आपके लिए क्वेश्चन है। उसके बाद फिर हम आगे के क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। तो वो आज का क्वेश्चन क्या है आपके लिए, आपको एक बैलेंस शीट उन्होंने दे रखी है। मेरा, मैंने केवल एक ही क्वेश्चन पे फोकस किया है बेटा। यहाँ ये आपको ऐसे बैलेंस शीट दे रखी है, उस बैलेंस शीट में आपको दे रखा है यहाँ इकतीस मार्च दो हज़ार बीस, इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस दिया है यहाँ पे। और यहाँ पे उन्होंने दिया है आपको मशीनरी का बैलेंस दिया है यहाँ पे साठ हज़ार, यहाँ दिया एटी थाउजेंड। और साथ साथ में यहाँ दे रखा है उन्होंने प्रोविज़न फॉर डेप्रिसिएशन का बैलेंस भी दिया है आपको छः हज़ार, और यहाँ दिया है आपको कितना नौ हज़ार रुपये का बैलेंस आपको, अ, दे रखा है आपके। ठीक है, यहाँ मैं कुछ चेंज करना चाहता हूँ तो कर भी सकता हूँ। तो अस्सी से मेरी साठ हो गई, इसको मैंने मान-, एक लाख साठ हज़ार कर दिया बेटा फिगर को हम लोगों ने, और ये फिगर हमने कर दिया यहाँ पे, अ, सोलह हज़ार रुपये कर दी है। थोड़ा चेंज किया है, पहले अस्सी हज़ार की मशीन थी, अब एक साठ की हो गई है, और डेप्रिसिएशन नौ हज़ार का था वो सोलह हज़ार का हो गया। अब आपको यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी दी हुई है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन के तौर पे आपको क्या दिया हुआ, आपको यहाँ पे दिया during the year A part of machinery, a part of machinery costing rupees 4000 on which accumulated depreciation was rupees 1600 was sold for rupees 1900। यानी कि एक मशीन का हिस्सा जो चार हज़ार रुपये का था, जिस पर डेप्रिसिएशन सोलह सौ रुपये का था, उसको हमने उन्नीस सौ रुपये का बेच दिया, नाइनटीन हंड्रेड का बेच दिया गया है। Show cash flow from investing activity by preparing proper account, show cash flow from investing. ये सवाल आपका आ सकता है इन्वेस्टिंग, ये अगर आपको आ गया तो आपको कोई नहीं रोक सकता है इस चैप्टर के अंदर में। सीबीएसई की स्पेशल पसंद होती है। इस कंपनी का नाम हम रख देते हैं यस ट्रंप लिमिटेड रख देते हैं, ताकि आपको याद रहे। पिछले वाले का बाइडन लिमिटेड था, इसका ट्रंप लिमिटेड है। और मैं चाहूँगा हर एक बच्चा इन सवालों के मुझे जवाब दे ताकि आपको कंसेप्ट बेहतर तरीके से तैयार हो जाए। चलेंगे इसके बाद हम आगे चलेंगे और छोटा सा एक काम और करेंगे यहाँ पे। अब हम एक अकाउंट और बनाना सीखेंगे बेटा। अभी मैं आपको सिखाने वाला हूँ। अभी तक मैंने आपको दो अकाउंट सिखाए, दो मेन तो एक ही था, बस में हमने डेप्रिसिएशन अकाउंट और मेंटेन कर लिया था। अब मैं आपको बता रहा हूँ इन्वेस्टमेंट अकाउंट कैसे बनाते हैं। सर ये कौन सा अकाउंट होता है? इन्वेस्टमेंट अकाउंट का अपना कोई फॉर्मेट नहीं है, बिल्कुल वही फॉर्मेट है जो हम लोगों ने अभी पहले किया था। अब इसका भी एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना बेटा। इन्वेस्टमेंट अकाउंट कैसे बनाते हैं, तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट बनाते समय आपको कोई ज़्यादा चीज़ आपको यहाँ पे याद नहीं रखनी है, वही है बस पे डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होता है। कैसे बनता है वो देखिए इन्वेस्टमेंट अकाउंट आपके सामने। सबसे पहले यहाँ वही debit credit particular rupees, particular rupees to balance brought down आएगा बेटा यहाँ, यहाँ बैलेंस कैरी डाउन आएगा जैसे आता था हमारे पास। अब जैसे वहाँ पे हम श्रीलंका डरपोक करते थे, श्रीलंका डरपोक, अब डरपोक नहीं रहा श्रीलंका, इन्वेस्टमेंट हो गई ना, अब सेल होगी और लॉस होगा, क्योंकि इन्वेस्टमेंट के ऊपर कभी डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होता। और यहाँ हमारा पास और पड़ोसी भी रहेगा, पास भी रहेगा और हमारा पड़ोसी भी रहेगा। तो यहाँ क्या आ जाएगा, केवल बाय बैंक अकाउंट ब्रैकेट में सेल आएगी और बाय यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, हम लिखते हैं स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल, आपको अपने तरीके से चलने दीजिए, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल ब्रैकेट में लॉस और टू यहाँ क्या लिखिए बैंक अकाउंट ब्रैकेट में आप परचेज देख सकते हैं और टू क्या लिख सकते हैं यहाँ पे एसपीएल और ब्रैकेट में क्या आ जाएगा आपका प्रॉफिट आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इस फॉर्मेट को यहाँ बना सकते हैं, जैसे मैंने पहले ही बनाया है। बस यहाँ से डेप्रिसिएशन वर्ड जो है हट गया है, वही फॉर्मेट है। ये इन्वेस्टिंग में प्लस हो जाएगा, लॉस है आपका, ऑपरेटिंग में प्लस हो जाएगा, मालूम है इधर क्या आइटम प्लस होते हैं। परचेज है आपका, इन्वेस्टिंग में माइनस हो जाएगा और ऑपरेटिंग में प्रॉफिट माइनस हो जाता है। तो ये आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन बातों को ज़रूर याद रखना है। इसके ऊपर बेस्ड हम एक इलिस्ट्रेशन ज़रूर लेके आएंगे। इलिस्ट्रेशन नंबर क्या होगा, वो 37 होगा। 37 इलिस्ट्रेशन और हम इस वीडियो में कर लेते हैं, क्योंकि एक वीडियो अभी और भी बनानी पड़ेगी हमें इन्वेस्टिंग एक्टिविटी पे, ताकि आपके डाउट्स बिल्कुल बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएं। 37 इलिस्ट्रेशन देख लेते हैं यहाँ पे हम लोग। 37 इलिस्ट्रेशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे इन्होंने कहा है from the following information determine cash flow from investing activity from of Jupiter limited. Jupiter limited की हमें निकालनी है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे 10% इन्वेस्टमेंट हमें दे रखी है इन्होंने, जो 2,50,000 से हमारी कितनी हो गई है, 5 लाख रुपए की हो गई है। कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती तो हम 2.5 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट क्या मान लेते हैं, यस परचेज हो गई है। एसेट्स हमारे 875 से 1190 आया, जो भी डिफरेंस आया उसको भी हम परचेज मान लेते हैं, और दोनों ही हमारी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में क्या हो जाती, माइनस हो जाती। बात ख़त्म। लेकिन कुछ आपको अतिरिक्त जानकारियाँ दे रखी हैं जिसके थ्रू हमें कुछ काम यहाँ करना पड़ेगा और इनके अकाउंट हमें बनाने पड़ेंगे। छोटी सी बात और चलते हैं यहाँ पे। एडजस्टमेंट क्या है, half of the investment held in the beginning of the year was sold at a 10% profit. जो investment starting of the year में थी, यानी कि 2,50,000 की जो हमारी इन्वेस्टमेंट थी उसका आधा कितना हो गया सर, 1,25,000, उसको 10% के प्रॉफिट भेज दिया। सर 1,25,000 हुई आधा तो 10% मतलब 12,500 का प्रॉफिट हो गया। इसका मतलब मैंने 1 लाख और 37,500 में क्या कर दिया है, मैंने उसको सेल कर दिया। ये सेल का फिगर आ गया, प्रॉफिट का आ गया, उन्होंने दिया है, उसको हम इन्फॉर्मेशन में हमारा अकाउंट जो बनाया है उसमें यूज़ कर लेंगे। डेप्रिसिएशन दिया है फिक्स एसेट का, कोई दिक्कत नहीं है, वो हम लोग फिक्स एसेट का अकाउंट बनाएंगे वहाँ दिखा देंगे। इंटरेस्ट रिसीव हुआ इन्वेस्टमेंट में 35,000 रुपये हमारा, अच्छी बात है। डिविडेंड रिसीव हुआ इन्वेस्टमेंट पे, ये भी अच्छी बात है। ये दोनों हमारी क्या मानी जाएंगी बेटा, यहाँ पे इनकम मान ली जाएंगी जो हमारी बना है। बिल्कुल सर, ये 10% का क्या रोल है, अभी 10% का रोल नहीं है क्योंकि हमें जितना मिला होता है वो देखते हैं, यानी कि हमें कितना मिला है यहाँ पे डिविडेंड इन्वेस्टमेंट पे, आ, हमें जो मिला है इंटरेस्ट रिसीव ऑन इन्वेस्टमेंट और डिविडेंड रिसीव ऑन इन्वेस्टमेंट। अब किस किस इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्ट मिला है, किस पे डिविडेंड मिला है, इसके बारे में डिटेल हमें नहीं जाना क्योंकि इन्होंने दे रखा है तो हम ले लेंगे। वैसे नहीं तो नॉर्मली हम क्या लेते हैं, 2,50,000 का 10% ले लेते हैं खाली 25,000 रुपये। अगर ये नहीं दे रखा होता तो ये अज्यूम करते हैं हम लोग, पर यहाँ पे दे दिया तो आप उसको क्या कर लीजिए, यहाँ पे कंसिडर कर लीजिए किस तरह से हम लेंगे। और तो हमें cash flow from investing activity बनाएं, उससे पहले हमें यहाँ क्या बनाना पड़ेगा, अकाउंट बनाना पड़ेगा। मैं ज़रूर इस क्वेश्चन का भी एक बार अकाउंट बना देता हूँ ताकि आपका हाथ एक बार प्रॉपर तरीके से सेट हो जाए इन क्वेश्चंस के ऊपर में। तो पहले मैं कौन सा अकाउंट बना रहा हूँ बेटा, यहाँ पे आपने क्वेश्चन के फिगर ज़रूर कॉपी कर लिए होंगे यहाँ पे। तो पहले मैं बना रहा हूँ यहाँ पे बेटा 10% इन्वेस्टमेंट अकाउंट बना रहा हूँ यहाँ पे। ये मेरा बन रहा है, थोड़ा नीचे की तरफ बना लेते हैं ताकि और भी काम करना हो तो कर सकते हैं। 10% इन्वेस्टमेंट अकाउंट मैंने यहाँ बनाया, ये टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट अकाउंट बनाया। इन्वेस्टमेंट का यानी कि अकाउंट हमने बनाना सीखने की बात करी थी, वो हम कर रहे हैं। टू बैलेंस ब्रॉट डाउन कितना है, क्रेडिट डाउन बैलेंस आपको दो लाख और पचास हज़ार दिया है यहाँ पे। अब उसके बाद क्या है यहाँ पे, अब देखेंगे आधी इन्वेस्टमेंट जो है बेच दी गई है, तो कितने में बेची है तो देख लेते हैं। बाय बैंक अकाउंट सेल कितने में करा है हम लोगों ने, one thirty seven five hundred, वो हमने निकाला ही था। और जो प्रॉफिट है वो यहाँ दिखाएंगे टू एस पी एल करके प्रॉफिट दिखा दिया हम लोगों ने कितने का, सेवेंटी, ये आया था हमारा ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड आया था, डेट्स it. अब इसके अलावा कोई इन्वेस्टमेंट की कोई इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है, तो इस अकाउंट को हम क्लोज़ कर देंगे। देखते हैं इसे क्या हमारा बैलेंसिंग फिगर निकल के आता है। ये टोटल आ गया मेरे पास, ये आ गया छः लाख और सैंतीस हज़ार पाँच सौ। मैं एक छोटी सी बात कहना चाहूँगा, यहाँ पे देखिए हमने छोटी सी गलती करी है। यहाँ पे जो हमारा ओपनिंग बैलेंस था वो कितना था इन्वेस्टमेंट का, देखिए कितनी जल्दबाजी हो रही है हमें। ओपनिंग बैलेंस हमारा दो लाख पचास हज़ार है, क्लोजिंग बैलेंस पाँच लाख है, ठीक है। और मैं क्या पुट कर रहा हूँ यहाँ पे, एक लाख पच्चीस हज़ार और दो लाख पचास हज़ार। ऐसी गलतियाँ आप ना करें बेटा, प्लीज़ आप ऐसी गलती ना करें। मैंने गलती कर ली है, आप ऐसी गलती नहीं करेंगे। ये अमाउंट कितना आना है यहाँ पे, दो लाख और पचास हज़ार आना है, और ये वाला अमाउंट कितना आना है बेटा यहाँ पे, बिल्कुल सही कहा, ये पाँच लाख आना है। वो दिमाग में चल रहा था आधी करने की कैलकुलेशन, इसलिए गड़बड़ी हुई है हमारी। ये छः लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ आया, ये छः लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ है। अब क्या निकालेंगे हम, इसका डिफरेंस निकालेंगे। डिफरेंस जो मेरे पास निकल के आ रहा है वो आ रहा है टू बैंक अकाउंट, ये मेरे पास परचेज आ जाएगी, और परचेज की फिगर मेरी कितनी आ जाएगी, ये आ गई तीन लाख और पचहत्तर हज़ार बैलेंसिंग फिगर आ गया। आपको मालूम है ये इन्वेस्टिंग में माइनस, ये ऑपरेटिंग में सॉरी माइनस, और ये सेल जो है इन्वेस्टिंग में प्लस हो जाता है। जहाँ तक मेरी cash flow from investing activity की बात होगी। ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंसेज का कुछ नहीं होगा। अब मुझे एक अकाउंट और बनाना है इस क्वेश्चन के अंदर में। यस, बिल्कुल सही कहा, वो अकाउंट बनेगा आपका फिक्स एसेट अकाउंट बनेगा। फिक्स एसेट के भी आपको बैलेंस दे रखे हैं और एक आपको छोटी सी एडजस्टमेंट भी दी हुई थी। तो पहले देखेंगे फिक्स एसेट अकाउंट मैंने बनाया, ओपनिंग बैलेंस मुझे एट सेवेंटी फाइव दे रखा है और क्लोजिंग बैलेंस मुझे दे रखा है कितना बेटा, ग्यारह लाख नब्बे हज़ार। एट सेवेंटी फाइव, ग्यारह लाख नब्बे हज़ार। साथ में मुझे केवल यहाँ पे डेप्रिसिएशन दिया गया और डेप्रिसिएशन का जो अमाउंट है वो मुझे कितना दिया गया है यहाँ पे, वो मुझे दिया गया था। अगर आप ध्यान से क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको एक लाख रुपए का आपको डेप्रिसिएशन दिया गया था। आप यहाँ पे एक लाख रुपए लिखेंगे। अब इसको बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। ये बारह लाख नब्बे हज़ार आया, ये भी बारह लाख नब्बे हज़ार आना चाहिए, यहाँ लिखेंगे टू बैंक अकाउंट, और आपका ये परचेज़ का फिगर आ जाएगा। जो आपका ये परचेज़ का फिगर आएगा वो कितना आएगा वो भी देख लेते हैं। बैलेंस निकाल के चार लाख और पंद्रह हज़ार आ गया। अब ये इन्वेस्टिंग में क्या हो जाएगा आपका माइनस, डेप्रिसिएशन ऑपरेटिंग में क्या होगा प्लस, बाकी से कोई हमें जो लेना देना नहीं है यहाँ पे। लेकिन अब मुझे बनाना है cash flow of investment activity. आप तब तक इसका स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं, पर पूरे क्वेश्चन का भी ले लीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। अब मैंने बनाया है यहाँ पे बेटा क्या हेडिंग आएगा मेरा cash flow from investing activity आप बनाएंगे। यहाँ पे हमने कॉलम बनाया ये पर्टिकुलर, इस तरह से आप बनाएंगे। तो यहाँ से फिगर उतार लेते हैं, पहले तो यहाँ से आया फिर हमारे पास, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना है मेरे पास, ये सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट आया one lakh thirty seven thousand five hundred आया। फिर मेरे पास यहाँ पे आया है क्या परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट को मैं ब्रैकेट में लिख दूंगा। परचेज इन्वेस्टमेंट मेरा कितना आया बारह हज़ार, sorry three lakh seventy five thousand आया, three lakh seventy five thousand आया। तो बिल्कुल सही फिगर हम पुट करेंगे। और उसके अलावा मेरे पास क्या है, यहाँ से मेरा फिगर निकल के आया है, ये मेरा परचेज का फिगर निकल के आया है, माइनस करूँगा क्या मैं परचेज ऑफ फिक्स एसेट्स, कितना फिगर निकल के आया था यहाँ से चार लाख पंद्रह हज़ार आया था। इसके अलावा ध्यान देने वाली बात यह है, यहाँ पे दो फिगर आपको और दे रखी थी, जो हमारे पास हमें डिविडेंड रिसीव हुआ था और जो मुझे क्या रिसीव हुआ था इंटरेस्ट रिसीव हुआ था, वो दोनों भी मेरे यहाँ पे कंसिडर करूँगा, दोनों को मैं प्लस करूँगा। तो इंटरेस्ट मेरा कितना रिसीव हुआ है देख लेता हूँ, प्लस करूँगा मैं क्या इंटरेस्ट मेरा जो रिसीव हुआ है, मैंने क्वेश्चन में देखा मुझे जो इंटरेस्ट का फिगर रिसीव हुआ पैंतीस हज़ार रुपये का है, प्लस जो मुझे डिविडेंड रिसीव हुआ है वो मेरा पच्चीस हज़ार रुपये है। अब मैं इन सबको क्या करूँगा टोटल अप करूँगा। टोटल करने के बाद मेरा पास अमाउंट आ गया five lakh ninety two thousand and five hundred, ये नेगेटिव में आया तो उसको मैं लिखूँगा कैश यूज्ड इन आई ए और उसका नाम बी देता था मैं यहाँ पे हमेशा, बी मैंने दे दिया, नाम कुछ भी दे सकते हैं क्योंकि पूरा जब सिक्वेंस करेंगे तो ए बी सी के नाम से देते हैं। तो I hope ये क्लियर होगा। और मैं चाहूँगा इस पूरे क्वेश्चन का एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लें पूरे के पूरे का, तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा कि किस तरीके से हमने इस सवाल को यहाँ पे करा है। आप देखिए, और मैं आपको कुछ बुक के ज़रूर क्वेश्चन आपको मैं ज़रूर बताऊँगा ताकि आप उनको ज़रूर कर पाएँ। बेटे आप बुक के अंदर मैं आपको बताऊंगा, आप ये क्वेश्चन ज़रूर ट्राई करिए। एक बार क्वेश्चन नंबर 23 आप देख लीजिए, ये आप खुद ट्राई करके देख सकते हैं जिसमें इन्वेस्टिंग एक्टिविटी निकालनी है। 24 क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं, काफ़ी हद तक फिगर चेंज है केवल, ये दोनों क्वेश्चन आप ट्राई करिए। फिर क्वेश्चन नंबर 25 है, ये भी आप ट्राई कर सकते हैं अपने यहाँ, बहुत अच्छा सवाल है, एक्यूमुलेटेड डेप्शन के बैलेंस भी दे रखे हैं। 26 क्वेश्चन भी आप ट्राई कर सकते हैं अपने लेवल पे।
ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन भी आप ट्राई कर सकते हैं, इसमें दोनों तीनों अकाउंट बन जाएंगे हमारे, वो बना देंगे हम लोग। और उसके बाद मैं आगे चलूँगा तो बाकी रह गए हैं, मैं डिस्कस कर लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, ट्राई करना चाहें तो ये भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन भी आप देख सकते हैं, बाकी मैं इनको कराऊंगा ट्वेंटी नाइन वगैरह को फिर भी। और आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, आप थर्टी क्वेश्चन भी ट्राई कर सकते हैं, बड़ा क्वेश्चन है। और एक क्वेश्चन और है थर्टी वन, ये क्वेश्चन आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम एक वीडियो और लेके आएंगे यहाँ पे, और उस वीडियो के अंदर हमारे जो बाकी बचे हुए एग्जाम्पल हैं उसको हम ज़रूर से ज़रूर क्या करेंगे बेटा, कवर करेंगे। Thank you so much.